हेलो गाइस वेलकम बैक टो निव वीडियो आज के वीडियो में हम मैं बताने आलो आप लोग कैसे स्यूस शेडर पैक अपने माइनक्राफ्ट गेम में खेल सकते हैं तो सबसे पहले नीचे डिस्क्रिप्शन में दिवी मीडिया फायर लिंक से आप लोग डाउनलोड कर लिज यहां नीचे ग्लोबल रिसोर्सस है यहां पर जाएए एक्टिव पैक नहीं है माई पैक्स में जाएए पहले और यह स्यूस पी इसे अक्टिवेट कर लिजिए हो गया अब बैक आ जाई है अभी यह लोडिंग रिसोर्स पैक पर अब इसको मतब लोड कर रहा है यह श्यूस सेडर पैक आपके विंटो स्टैंड डिशन में भी बिल्कुल काम करेगा यह माला रिसोर्स पैक लोड होना में थोड टाइम ले सकता है यह मेरा पूरी तरके से लोड हो चुका है तो अब दबाईए आप न्यू वर्ल्ड भी क्रेट कर सकते हैं आपके पास जो वर्ल्ड पहले से उस पर भी कर सकते हैं यह पैंसल वाले आइकन पर क्लिक करिए उसके आद यहां रिसोर्स पैक में जाईए और यहां पर आपका माई पैक्स में जाना पड़ेगा और एक्टिव करना पड़ेगा मैं पहले ही एक्टिव कर चुका हूँ ठीक है तो अब प्ले बटन दबा देजिए याद रखिए का आपको ग्लोबल रिसोर्स में भी आउन करना है और अपने वर्ल्ड में भी नहीं तो एक काम नहीं करेगी अब इसे लोड होने देते हैं यह हम लोग का वर्ल्ड ओपन हो चुका है लोडिंग ले रहा है यह था लोड लेने पैसा दिखेगा आपको अब इसे पूरी से किस लोड हो जानते यह तब दिखाते हैं और यह सन गोल हो गया है अब ठीक से चल रहा है बाली देख्यडे किति कुझे टेक्स्चचर लुद एकदम में री रियल जैसा लग रहा है और इसमें कई ब्लॉक्स का मतलब ठोड़ा टेक्श्चयर चेंच हो गया है मुँ मेव क्जोंओ ग्जोंड ब्लॉक बहुत ज्यादा अच्छा लगा इसे ले ले लेता है अपने इंवेंट्री में आरन वाला भी ले ले लेता हूँ यह थोड़ा लैक कर रहा है मेरा क्योंकि मैंने अभी काई अपस मिनिमाइस करके रखें इस वज़े से बहुत लैक कर रहा है तो आप लोग का लैक नहीं करेगा अज़े मुझा ब्लॉक प्लेस करना और यह तोड़ जा हाँ अब लग गया अब लग गया अब लग गया अब लग गया इस तरीके से आप लोग इसे डाउनलोड करके खेल सकते हैं मेरा थोड़ा लैक कर रहा है आप लोग का नहीं करेगा इसका गरंटी मैंने का यह आप से मिनिमाइस करके रख्य हुआ है इसलिए यह ऐसा हो रहा है